आज मैं आपको एक बहुत ही इंपोर्टन चीज बताने वाली हूँ जो की आपकी ओरिजनल पावर को रोग के रखता है दिखो लॉफ एक्षिन या फिर आपकी नॉर्मल लाइफ भी आप इस सिद्धान को जानो नहीं जानो वह बहुत ज्यादा मैं उस पर अभी इस वीडिय वे नहीं में आत्मा हैं हम कोंश्यास इस बॉडी में आएपर क्या होता है कि हम वह रियालिटी या हमारे पास जो सुप्रीम इखक करते हैं यह जानकर हमको नुए और दूसरी इंपोर्टन चीज जो हमको नहीं बता रहें कि उसको कैसे यूज करके इस लाइफ को अबंडन्स वाली लाइफ बनाया जाए हर फील्ड में तो यह चीज तो कोई सिखाता ही नहीं है जबकि छुटी-छुटी सी प्रैक्टिस है चाहे ग्रेटिट्यूट हो चाहे जाया meditation हुई यही वो प्रैक्टिस है जो हमारे ओरीजिनल पावर को याद दिलाते हैं अब कौन सी चीज है जो हमारे ओरीजिनल पावर को भूला देती हैं आज की वीडियो में मैं यहीं बताने वाली हूँ। टॉक्टर जॉन डी मार्टिनी का मैंने podcast सुने मैं कही बार उ तो इंस्टेंटली या इस वीडियो के खतम होते तक ही आप अपने अंदर से उस चीज को खतम कर दोगे और अपनी लाइफ को हैपिनेस की लाइफ को पॉजिटिवली देखने लगोगे या उमीद की किरण तो आपके अंदर डेफिनिटली आही जाएगी तो यह क्या है यह सा बात डर जो कि हमारे ओरिजिनल पावर को रियलाइज ही नहीं होने देते हैं तो पहला जो डर है वो डर है वी डूनाट है इनफ टो सक्सेस मतलब हमारे अंदर इस चीज का हमेशा डर रहता है कि जो बहुत सक्सेस्पूल लोग है उतना हमारे पास काबियत नहीं है यह होता है तो आप भी शुरू कीजिए जो भी आपको पसंदने दीरे दीरे वो काम करना शुरू कीजिए और प्रैक्टिस से ही आप स्किल्ड बनोगे तो आज से यह डर खतम हो जाएगा आपका दूसरा डर होता है फेलियर का डर हमको लगता है कि हम कोई भी काम शुरू ही न कितनी बार जीता है इससे दिसाइड नहीं होती है कितनी बार वह 날 व्यहीं है इससे उसकी स Quiz डिसाइड होती है आप देखिए जो बहुत सक्सेसफुल है उसकी फेलियर के नंबर भी बहुत हाई रहते हैं तो इस तरह से आज से आप इस डर को भी निकाल दीजी फेलियर नाम की कोई चीज एक्सिस्टी नहीं करती आप फेल हुए किसने याग किया वो तो उसी टाइम उस को छोड़ दीजिए फिर नेक्स्ट फियर है रिजेक्शन का फोर्थ फियर जो है रिजेक्शन का रिजेक्शन फ्रॉम पीपल रिजेक्शन फ्रॉम सुसाइटी तो हम हमेशा यह डगते हैं कि हम कुछ काम करेंगे तो लोग हमको रिजेक्ट ना कर दें या हमारे तो कौन आपकी है करने आता है कोई नहीं आता आपको खुद ही अपनी जिम्मेदारी लेना है अपना जीवन आपको खुद ही सुधारना है तो इस डर को भी खतम कर दीजिए आज से नेक्स्ट जो डर है वो है not making money या money loss of money यह डर भी बहुत important होता है जादा तर लोगों के दिमाग में कितनी successful रहते हैं उनके दिमाग में भी यह रहता कि अगर पैसा खतम हो गया तो क्या होगा या मैं पैसे नहीं बना पा रहा हूं जितना मुझे चाहिए तो क्या यह डर है इसको खतम कर दीजिए इसको खतम करने की बज़ाए यह सोचना शुरू कीजिए कि मैं कैसे अपना जो काम कर रहा हूं उसको और अच्छे से कर सकता हूं जब आपका focus वहां रहेगा तो already money रहेगी और दूसरी बात loss की तो कोई भी चीज परमाने नहीं है हर चीज को खतम होना है और हर चीज को नए तरीके से फिर से आना है यह लौ है यूनिवर्स के साथ उस लौ में आप चलिए बैलेंस क्रिएट कीजिए और अगर खतम भी हो गया तो हमारे पास capability हम फिर से बना सकते हैं किसी भी चीज के साथ attachment नहीं र not appreciated और not loved यह अक्सर डिप्रेशन में लेके जाता है लोगों को देखो हम appreciated की feeling चाहते हैं मतलब लोग हमारे तारीफ करें हम हर human की टोनी रॉबिन ने भी बोला है जो six essential need है उसमें एक need है significance means हम अपनी importance बताना चाहते हैं हम recognize होना चाहते हैं हम पहचाने जाना चाहते हैं हम प चाहते हैं दूसरों से यह fact है बट इसका original source क्या है आप जितना नीडी ही रहोगे किसी भी relation में आप नीडी ही रहोगे आपके पास money आपके पास love की fulfillment appreciation की fulfillment आई नहीं सकते तो सबसे important चीजिस नीड को खतम कीजिए और यह डर जो दूसरों से है इसको खतम कीजिए खुद के साथ अपनी relation मनाई है जो हमारी खुद के साथ relation रहती है वही relation permanent होती है और जब हम उस feeling में रहते हैं जैसे बोलते हैं खुद को प्यार करना शुरू कर दीजिए खुद को appreciate करना शुरू कर दीजिए तो वो जब radiate होगा तो दूसरे खुद आपको प्यार करने लगेंगे appreciate क तो सुमाय दियर हैं इस डर को भी खें की जीए कि लोग मुझञे पशन नहीं करेंगे है लोग मुझे प्यार नहीं करेंगे beneath यार उनसे आपका पहले आपका आपस रिष्टा है उसके बाद उनका उनसे दिस्टा है तो खुद पर अपने अपने एक रिखेध रख एक भुद पर फिलीग की जिए पियार की कीजिए और अब वही एट्रेक्ट करोगे लो आफ अट्रेक्शन भी यहीं भूलता है नेक्स्ट फियर है नॉट हेविंग एट्रेक्टिव बॉड़ी वेट और ब्यूटी यह भी सोसाइटी में बहुत बड़ा डर है या लोगों को यह डर बहुत जादा रहता है कि मेरे पास मेरा परफेक्ट बॉड़ी वेट नहीं है या मैं सुन्दर नहीं हूं यह चीज़े भी बहुत डीपली करती है साइको साइबरनेटिक बुक है मैक्सवेल की है आप इसकी अडियो बुक सुनिए कि वह सर्जन होते है प्लास्टिक सर्जन कि कैसे कि छोट इसी चीज वह करेक्ट कर देते हैं और उसकी लाइफ जो फेलियर वाली तम से सबसेस्फुल वाली लाइफ बन जाती है पर ग्रूम्ड होके देखिए या आपकी जो मन आपका हो रहा है वैसे क्लोट पहन के देखिए आपका कॉन्फिडेंस एक अलग ही लेवल कर रहेगा तो यह जो डर है इस चीज को छोड़ दीजिए हर व्यक्ति सुन्दर है अपने आपको आप किसी भी फिल्ड में कैसा भी वेक्ति हो बट अगर वो अपने आपको खुद अंदर से सुन्दर बोल रहा है तो दुनिया भी उसको सुन्दर बोलने लगती है इसके कोई स्टेंडर नहीं है कि ऐसा ही कलर होना चाहिए ऐसे ही फीचर्स होना चाहिए ऐसा कुछ नहीं है हम जब खुद से प्यार करने लगते हैं तो कैसा भी वेक्ति दिकता हो और उसके चहरे पर जब मुस्कुराहट रहती तो कैसा भी वेक्ती हो सबसे सुन्दर वेक्ति दिखता है तो मैई डियए इस इस डर को भी खतम कर देजिए और लास्ट है जो बहुत इंपोर्टेंट है अभी बीइंग डॉक् स्वास्त रहते हैं बट वो छोटी मुटी जो इलनेस रहती है उसको इतना बड़ा मान के आते हैं हमारे पास और उनको लगता है कि कहीं मैं हमेशा के लिए बीमार हो गया तो कहीं मुझे ये बीमारी हो गई तो मतलग अब इनर्जेटिक बोड़ी ये बहुत बड़ा धर है लोगों के बीच में ये डर रहता है कि कहीं मेरी एज तो बहुत जादा नहीं हो रही है या मैं बहुत जल्दी उम्रदराज हो रहा हूं इस तरह का ये जो डर है न इसको भी खतम कर दीजे जिंदेगी बोलते हैं न लं दर से आप जितना दूर रहोगे उतनी आपकी अल्दी रहे है उतनी आप उतनी आप रोगों से दूरी बना पाहोगे और ही बात एज की तो मैंने ये कई बार बोलाए एज इस नोड़ दा मैटर सौफ ये इस नमैटर ओ फिलिंग आप कैसा फील कर रहे हो ये इश्रुवात कीजिए इश्वर आपके साथ है we all are God and have the power of God we will be meeting in our next video